नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पे स्वागत करता हूं। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने सीख लिया था कि वेरिएबल क्या होता है, रैम में कैसे स्टोर किया जाता है और भी बहुत सारी चीज़ें सीखी थी। तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं print statement के बारे में और उससे भी ज़्यादा कि ये यूज हमें कब करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए हम चलेंगे Laptop के स्क्रीन पे और वहीं पे सारी चीज़ों को देखेंगे। ऑल राइट, तो हम आ गए हैं Laptop के स्क्रीन पे और यहाँ पे देख सकते हो कि आज हम क्या-क्या समझने वाले हैं। एक तो हम समझेंगे कि print statement क्या है, क्यों यूज करना है और कैसे यूज करना है, उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ठीक है। उसके बाद string formatting क्या होता है उसके बारे में देखेंगे और उसके बाद एस्केप सीक्वेंस क्या होता है, कब कब कौन सी इशू आएगी तो हम एस्केप सीक्वेंस का यूज करके उसको रिजॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये जो चीज़ें हम सीख रहे हैं ना वो डेवलपमेंट में भी आपको काम आएगा, ना सिर्फ कि इंटरव्यू में तो थोड़ा कम काम आएगा, लेकिन जो आप रियल वर्ल्ड में जब काम करने जाओगे तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ही ये सब यूज में आने वाला है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। Why do we need print statement, क्यों चाहिए। उसके बाद अगर print statement है तो उसमें अगर लाइन नंबर दिखाना है कि किस लाइन से ये print statement आ रहा है तो उसको कैसे दिखाएंगे। उसके बाद एस्केप सीक्वेंस और string formatting के बारे में देखने वाले हैं। तो हम अब चलेंगे सीधा अपने वी एस कोड में और वहीं पे सारी चीज़ों को करेंगे, ठीक है। तो हम आ गए हैं वी एस कोड में और यहाँ पे जो है वो पिछले क्लास का ये सारी चीज़ें थी। इसको हम आज एक नए क्लास में सीख रहे हैं, तो हम नए क्लास में एक और इसका कॉपी बनाएंगे। मतलब आज जो हमारा है दूसरा क्लास, उसमें हम इसका मेन डॉट पी वाई नाम था। अभी हम प्रिंट वाली चीज़ें सीखने वाले हैं तो प्रिंट डॉट पी वाई करना है। तो हमें कैसे नया फाइल अगर बनाना है इसमें वी एस कोड में तो वो भी साथ ही साथ सीखेंगे। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे जहाँ पे हमारा फोल्डर था और यहाँ पर लिख देंगे प्रिंट डॉट पी वाई, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए print statement का हमारे पास लाइन सॉरी फाइल आ गया। अब इसके अंदर ये सारे जो वेरिएबल है वो वेरिएबल यहाँ पे हमने पिछले क्लास में डिफाइन कर लिया था। यहाँ पे दो print statement है, एक जो हमें बताएगा वो हमें वैल्यू बताएगा और दूसरा जो है उसका टाइप बताएगा, ठीक है। इसको रन करते हैं, सारी चीज़ें रन हो रही है। यहाँ पे देख सकते हो सारी चीज़ें आसानी से रन हो रही है। अब आपको बताते हैं कि हमें print statement की ज़रूरत क्यों है। देखो print statement जो है ना वो ये वाली लाइन हम कमेंट कर देते हैं। आ, हाँ, print statement की हमें ज़रूरत इसलिए है क्योंकि मान लो कि लेंथ ऑफ लैंड आज हम हंड्रेड डिफाइन कर दिए, लेकिन कल को अगर जाके चेंज हो जाता है तो फिर हमें जानना है कि एक्चुअल में जो हमारा प्रोग्राम है वो रन किया भी है सही से कि नहीं। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक कोड लिख दूँ, ठीक है, और वो कोड इसके वैल्यू को अपडेट कर रहा होगा और अपडेट करने के बाद ये वैल्यू हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है वो पता करना है, तो उसके लिए हम print statement का यूज करके पता कर लेते हैं कि हाँ हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने प्रोग्राम को आउटपुट देने के लिए वही आउटपुट दे रहा है। तो ये सबसे ज़्यादा हम यूज करते हैं print statement का कि हमें पता करना है कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और इसी को हम बोलते हैं, कई बार डिबग सुनोगे कि डिबग, डिबग करना, कोड, कोड डिबग करना मतलब वही कि बहुत जगह पे प्रिंट लाइन स्टेटमेंट लगा देना और देखना कि कोड का जो बिहेवियर है वो वही शो कर रहा है या फिर दूसरा बिहेवियर शो कर रहा है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे कोड को अपडेट कर देता हूँ, if length of land equal to equal to hundred, इसको हम अपडेट कर देंगे length of land equal to two hundred, else length of land equal to three hundred. अब देखिए यहाँ पे जो है हमने असाइन किया वैल्यू लेंथ ऑफ लैंड का, लेकिन यहाँ पे हम कुछ अभी स्टेटमेंट लगा रहे हैं, आपको नहीं समझना है क्या चल रहा है इसमें। हम बस बोल रहे हैं कि अगर लेंथ ऑफ लैंड जो है हंड्रेड है तो तब तो उसको अपडेट करके टू हंड्रेड कर दो, दो गुना कर दो, और अगर नहीं है तो थ्री हंड्रेड कर दो। अब इसके बाद जो है अब हमें जानना है कि प्रोग्राम तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लेंथ इक्वल टू हंड्रेड है तो टू हंड्रेड आना चाहिए, बट क्या ये आएगा या नहीं आएगा वो देखना है। तो देखिए यहाँ पे लेंथ ऑफ लैंड जो है ये वाली लाइन में पहले यहाँ पे हंड्रेड हुआ करता था, ठीक है, अभी ये जो है हमारा टू हंड्रेड हो गया है, मतलब कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो चल रहा है। लेकिन अगर इसको हम हंड्रेड वैल्यू के जगह स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके और तब करें तब क्या होगा, तब देखिए वो उस वाले कंडीशन में नहीं गया। तो यही सब जो चीज़ें हैं कि हमें पता करना है कि एक्चुअल हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो आ रहा है कि नहीं। अब इसके आगे मान लो कि हम इंट और लगा देते हैं, अब क्या होना चाहिए आउटपुट, ठीक है। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं ना, बीच में हम वेरिएबल जो असाइन करते हैं, वेरिएबल का मतलब ही लास्ट क्लास में बताया था जो अपने आप को चेंज कर सकता है। तो हो सकता है कि वेरिएबल का वैल्यू असाइन शुरू में हंड्रेड हुआ था, बट वो बाद में जाके अपडेट होते जाएगा, अपडेट होते जाएगा और कुछ और आएगा। ये सारी जो चीज़ें हैं ना, ये आपको ज़्यादा तब समझ में आएगा जब प्रोग्रामिंग, एक्चुअल प्रोग्रामिंग करेंगे, जहाँ पे कि काउंट वेरिएबल को असाइन करेंगे, फिर काउंट का वैल्यू बढ़ाते जाएंगे, फिर हम लास्ट में देखेंगे कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो एक्सपेक्टेड रिजल्ट आया है कि नहीं आया है। तो इसीलिए हम print statement का यूज करते हैं। यहाँ पे देखिए अगेन ये जो है वो 200 हो गया, क्योंकि इसको हम फिर से वापस इंटीजर में कन्वर्ट कर दिए। तो ये चीज़ें नहीं समझनी थी, बस ये समझना था कि print statement हम यूज क्यों कर रहे हैं। अब देखिए print statement यूज़ तो कर रहे हैं हम, लेकिन वो कुछ अच्छा नहीं दिख रहा, मतलब यहाँ पे ऐसा दिख रहा है 200, 10.5, तो हमें खुद डिबग करना पड़ा कि ये 200 क्या है, टेन पॉइंट फाइव क्या है, तो इस तरह की चीज़ें हैं। अब अगर मान लो कि हमें प्रिंट करवाना है कि length of land is equal to hundred, ऐसे, तब हम एक्चुअल में समझ पाएंगे कि अच्छा ये जो हमारा लैंड है उसका लेंथ है, ठीक है, जो हम घर बनाने वाले थे। तो एग्जाम्पल भी जो लेंथ ऑफ लैंड है ना वो पिछले क्लास से ही आ रहा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रिंट और अब आपको क्योंकि लिखना भी है, कुछ लिखना है, क्योंकि ऐसे समझ में नहीं आ रहा कि हंड्रेड टू हंड्रेड क्या है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे डबल कोट के अंदर, ठीक है, या सिंगल कोट के अंदर। हमने पिछले क्लास में बताया था या नहीं बताया था? नहीं बताया था अभी, ठीक है, आज देख लेंगे, ठीक है। लेंथ ऑफ लैंड, ठीक है, इज, और इसके बाद हम यहाँ पे कॉमा देंगे और उस वेरिएबल का नाम दे देंगे जो वेरिएबल को हमें प्रिंट करना है। अब इन दोनों लाइन को अभी थोड़ी देर के लिए हम कमेंट कर देते हैं। कमेंट करने के लिए कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड स्लैश से आप कमेंट कर सकते हो। और ऐसा नहीं है कि आपका कर्सर, अ, यहाँ मतलब स्टार्टिंग में होना चाहिए। कई बार मैंने अपने जूनियर्स को देखा है वो स्टार्टिंग में कर्सर ले जाते हैं फिर कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड स्लैश दबाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आपका कर्सर कहीं पे भी होगा और कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड स्लैश से कमेंट अनकमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको सीखना है। यही सब तो है प्रोग्रामिंग में छोटी-छोटी चीज़ें। तो देखिए लेंथ ऑफ लैंड इज़ हंड्रेड यहाँ पे प्रिंट हो गया। अब समझ में आ रहा है कि लेंथ, अ, जो है हमारा लैंड का वो हंड्रेड है। इसी तरीके से मान लो लेबर मिस्त्री वन का नाम प्रिंट करवाना है तो हम ऐसे लिखेंगे प्रिंट लेबर नेम इज, ठीक है, और यहाँ पे हम दे देंगे लेबर नेम। तो मान लो मिस्त्री वन का दे रहे हैं, तो अब यहाँ पे ये जो प्रिंट करेगा वो लेबर नेम इज जगमोहन अच्छे से प्रिंट कर रहा है, मतलब सब कुछ सामने वाले को समझ में आ रहा है। और यही जो अगर ये वाली लाइन को कमेंट करके और हम ये वाली लाइन को अगर प्रिंट करवाते थे तो ये देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं प्रिंट करता था, वो बस ऐसे वैल्यू दे देता था और आप खुद ही डिबग करते रहो। तो ये जो चीज़ें हैं इसी को बोलते हैं print statement में अच्छे से हम जो print statement दे रहे हैं। अब देखिए print statement में कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको समझनी चाहिए। जैसे यहाँ पे हम डबल कोट दिए, अगर सिंगल कोट भी दे देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन सिंगल कोट दोनों साइड स्टार्ट होना चाहिए सिंगल कोट से, एंड होना चाहिए सिंगल कोट से। तो यहाँ पे एक सिंगल कोट और एक डबल कोट का एग्जाम्पल लिया हमने, ये अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है। अब थोड़ा सा और print statement में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो समझने की ज़रूरत है, उसको समझते हैं। तो आप तीन चीज़ें यूज कर सकते हो print statement के अंदर, सिंगल कोट, डबल कोट और ट्रिपल कोट। यस, ट्रिपल कोट भी होता है, कई लोगों को नहीं पता होगा, ठीक है। तो print statement के अंदर जाएंगे, ठीक है। पहले हम एक कंडीशन लाते हैं कि हमें दो लाइन में प्रिंट कराना है। पहला है कि, आ, our home is of four B H K and दूसरा, आ, एंड दूसरा जो है length of land is equal to hundred, ये हमें प्रिंट करवाना है। तो हम जो एक्सपेक्टेड आउटपुट हम चाह रहे हैं वो ऐसे चाह रहे हैं, ठीक है, कि my home is of four B H K, ठीक है, एक लाइन में ये प्रिंट होना चाहिए और दूसरा लाइन में प्रिंट होना चाहिए कि length of the total land is hundred, ठीक है, ये प्रिंट होनी चाहिए। ये हमारी रिक्वायरमेंट है कि हमें ये प्रिंट करवाना है। अगर हम यहाँ पे ये चीज़ लिख देते हैं, ठीक है, इसको हम पूरा as it is copy, as it is नहीं करेंगे, हाँ एज इट इज़ कर देते हैं। ये दो लाइन हमें चाहिए ना, तो हम ऐसे ही इस डबल कोट के अंदर या सिंगल कोट के अंदर डाल देंगे। इसको अभी हम कमेंट कर देते हैं क्योंकि ये हमारा काम का नहीं है। ये देखिए यहाँ पे आपको एरर दिखा रहा है, ये जो जिग जैग लाइन जो आपको रेड दिख रहा है ना, ये एरर दिखा रहा है कि आप ऐसे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसको एक लाइन में ले लेंगे तो देखिए ये सही से चल रहा है। एक लाइन में इसको प्रिंट करवाएंगे तो एक लाइन में ये प्रिंट तो कर दे रहा है, लेकिन हमें एक लाइन में नहीं चाहिए, हमें दो ही लाइन में चाहिए। तो यहाँ पे आता है एस्केप सीक्वेंस। एस्केप सीक्वेंस का मतलब होता है कि जैसे आपको नया लाइन चाहिए तो बैक स्लैश एन, ठीक है। यहाँ पे मैं कमेंट कर यहाँ पे लिख देता हूँ for new line we have to use back slash N, ठीक है। अब इसको हम कमेंट कर देते हैं, एक मिनट, इसको हमने कमेंट कर दिया और यहाँ पे हम कहाँ पे यूज करेंगे, इसके बाद हमें बैक स्लैश एन देंगे तो ये क्या करेगा कि पहला लाइन ये प्रिंट करेगा और दूसरा लाइन ये प्रिंट करेगा, ठीक है। ये देखिए अब हमारा जो इनपुट था वो सही से आ रहा, my home is of four B H K, और ऊपर वाले जो ये दो लाइन है इसको हम अभी के लिए कमेंट कर देते हैं। ये देखिए प्रॉपर आ गया हमारा आउटपुट, ठीक है। ये तो हमारी एक्सपेक्टेशन थी, आ गई। अब मान लो कि अब यहाँ पे आप इसको दूसरे लाइन में ले रहे हो तो दिक्कत आ रहा है, राइट। लेकिन अब आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि एक लाइन से ज़्यादा में हमें चीज़ों को लिखना है, back slash N back slash N नहीं करना है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, ट्रिपल कोट का यूज कर सकते हो। ट्रिपल कोट जैसे ही हम यहाँ पे यूज करेंगे दोनों साइड, आप मल्टी लाइन print statement लिख सकते हो। ये देखिए print statement के अंदर मल्टी लाइन हमने यूज किया है और ये देखिए ये हमारा यहाँ पे आ रहा है। प्लस ये क्यों आ रहा है, क्योंकि ये बैक स्लैश एन है, बैक स्लैश एन को हटा देता हूँ तो इस तरीके से ये आ रहा है। अब यहाँ पे क्योंकि ये स्पेसिंग है इसलिए स्पेसिंग ले रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ट्रिपल कोट का यूज कर सकते हो। अभी तक हमने एक स्पे, आ, अभी तक हमने एक एस्केप सीक्वेंस सीखा है। अब मान लीजिए कि आपको रिक्वायरमेंट आ गया, ठीक है, आपको रिक्वायरमेंट आ गया कि जो आपका ये है ना my home is of four B H K, इसको प्रिंट करवाना है, लेकिन फोर बी एच के जो है वो आपको डबल कोट के अंदर ही प्रिंट करवाना है, ठीक है। ऐसे तो आपका है रिक्वायरमेंट, लेकिन जो फोर बी एच के आना चाहिए ना वो खुद ही डबल कोट के अंदर आना चाहिए, ये रिक्वायरमेंट आपका आ सकता है, ठीक है। ये सारे रिक्वायरमेंट बहुत जगह पे आएगी, नॉट जस्ट कि यहाँ पे आएगी। आप जब एसक्यूएल के स्टेटमेंट भी लिखोगे तो वहाँ पे भी बहुत बार आती है, इसलिए ये सारी चीज़ आपको ध्यान देना है। तो my home is of four B H K और यहाँ पे डबल कोट के अंदर हमने डाला, तो ये डबल कोट क्या करता है, आपका स्टार्टिंग देखता है, ये स्टार्टिंग है तो इसको सबसे पहले कहाँ पे एंड मिल गया, यहीं पे मिल गया, तो यहीं पे ये क्लोज हो जाएगा और इसके आगे जो भी चीज़ें हैं वो कंसिडर नहीं करेगा। फिर इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट मिला, इसको एंड मिला यहाँ पे, तो इस तरीके से इसको मिल रहा है। अगर यहाँ पे मैं अपना नाम दे देता हूँ मनीष, तो ये देखिए ये अगेन डबल कोट के अंदर हाईलाइटेड कलर जो है वो हमारा ऑरेंज टाइप का कलर जो भी है वो ले रहा है और यहाँ बीच में ये इशू कर रहा है। एक मिनट, इसको मैं रन करूँगा तो ये मुझे सिंटेक्स एरर देगा। क्या एरर दे रहा है? इनवैलिड सिंटेक्स। ये देखिए सिंटेक्स एरर। आपको एरर का नाम भी पता होना चाहिए कि कौन सा एरर आ रहा है। पिछले क्लास में नेम एरर आ रहा था, तो नेम एरर आ रहा था मतलब वो वेरिएबल एक्सपेक्ट कर रहा था, राइट। लेकिन यहाँ पे एक्चुअली में ये बोल रहा है कि आपका सिंटेक्स ही गलत है, तो ये हमारा सिंटेक्स एरर है। तो इसको फिक्स करने के लिए क्या है कि अगर आपने बाहर में डबल कोट यूज कर लिया तो अंदर में आप सिंगल कोट यूज कर सकते हो। देखिए अंदर में हम सिंगल कोट यूज कर लेंगे और फिर इसको रन करेंगे तो ये कोट के अंदर हमारा प्रिंट होगा my home is of four B H K and Manish. ये मनीष हटा देता हूँ अभी के लिए, ठीक है। तो ये फोर बी एच के प्रिंट कर दिया। लेकिन अब आपका जिद है कि नहीं हमको डबल कोट ही चाहिए, हमें सिंगल कोट नहीं चाहिए, तो फिर आप ये कर सकते हो कि स्टार्ट और एंड सिंगल कोट से कर दो, ठीक है। स्टार्ट और एंड आप सिंगल कोट से कर दो, लेकिन ये जो वैल्यू है ना इसको आप डबल कोट से डाल दो, तो ये भी काम करेगा। क्योंकि सिंगल कोट जहाँ से ओपन हुआ है वहाँ वहाँ तक अगर क्लोज हो रहा है, बीच में उसको कोई और सिंगल कोट नहीं मिल रहा है, तो प्रॉपर रन करेगा। लेकिन मान लो कि आप बोले नहीं हमें स्टार्टिंग में भी सिंगल कोट यूज करना है, <laughs> ठीक है, और लास्ट में भी सिंगल कोट यूज करना है और बीच में भी ये डबल सॉरी डबल कोट ही हर जगह यूज करना है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। तो एक और एस्केप सीक्वेंस होता है हमारे पास, ठीक है। तो एक बैकवर्ड स्लैश सिर्फ आप लगा दोगे तो बैकवर्ड स्लैश बोलता है कि बैकवर्ड स्लैश के आगे जो फर्स्ट कैरेक्टर लिखा रहेगा उसको मैं स्किप कर दूंगा, चाहे वो कुछ भी लिखा रहे, ठीक है। तो जैसे ये जैसे मैंने ये बैक स्लैश मारा उसके बाद जो पहला कैरेक्टर था, अरे बार बार उल्टा हो जा रहा है, पहला जो कैरेक्टर था इसको इसने स्किप मार दिया, लेकिन इसको अभी तक स्किप नहीं मारा है, ठीक है। इसके आगे मैं अगर मनीष लिखूँ तो देखना एरर देगा, देखो ये दूसरे कलर में आ गया, राइट। तो इसलिए ये क्या कर रहा है कि ये वाले को तो स्किप कर दिया लेकिन इसको अभी तक स्किप नहीं किया, तो इसको भी करने के लिए हम फिर वापस बैकवर्ड स्लैश लगाएंगे। तो बैकवर्ड स्लैश जैसे ही लगाएंगे उसके आगे वाली कैरेक्टर स्किप हो जाएगी अगर वो स्पेशल कैरेक्टर होगी। अब मैं रन करूंगा तो ये देखिए ये प्रिंट तो हो ही गया डबल कोट में और बाहर भी हमने डबल कोट ही रखा था, ठीक है। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो एस्केप सीक्वेंस में काम आती है। अब जैसे देखिए मान लो कि यहाँ पे ऑफ और फोर बी एच के के बीच में हमें गैप चाहिए, ज़्यादा गैप चाहिए एक टैब का, एक टैब का मतलब चार स्पेस, ठीक है। तो यहाँ पे बैक स्लैश टी एक और जो हमारा आ, क्या बोलते हैं उसको एस्केप सीक्वेंस है वो है। तो बैक स्लैश टी का यूज हम ज़्यादा जनरली नहीं करते हैं, लेकिन ये देखिए एक हमें चार स्पेस आगे फेंका होगा, एक दो तीन चार, ठीक है। इंडेंट होता है चार का, तो टैब चार स्पेस आपको आगे ले जाके रख देगा। तो ये सारे एस्केप सीक्वेंस है, ठीक है।
अभी तक हम print statement का यूज करना सीख गए हैं, single quote, double quote, triple quote, और यहाँ पे ये भी हमने देख लिया कि इस तरीके से ये प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन print statement को ज़्यादा बेटर जो यूज करने का तरीका है वो है string formatting, ठीक है। तो string formatting में क्या होता है, दो तरह के string formatting होता है। अब मैं यहाँ पे क-, नीचे लिखता हूँ, ठीक है, यहाँ पे हम पढ़ेंगे string formatting. तो, अ, जैसे ये वाली लाइन थी ना हमारे पास, लेंथ ऑफ लैंड हमने कहीं प्रिंट करवाया था, ठीक है, वापस करवा लेता हूँ। Print length of total land is, ठीक है, और हम यहाँ पे लेंथ ऑफ लैंड, ठीक है, ये ज़मीन का हमारा टोटल होम का लेंथ था, एक्चुअल पूरा, अ, लैंड था इसमें, ठीक है। अब क्या करना है, इसको हम जैसे ही रन करेंगे तो ये हमें दे तो देगा कि length of total land is 100, और इसके आगे मान लो कि हमें फिट लगाना है तो कॉमा लगा के इसको ऐसे फिट एफ टी लिख सकते हैं। तो अब टोटल प्रॉपर स्टेटमेंट आ गया। लेकिन हम चाहते हैं कि ये जो है, अ, string formatting में क्या होगा कि ये इस तरीके से print statement ना लिख के हम क्या करेंगे कि हम दो तरीके का यूज करेंगे। एक तो है एफ स्ट्रिंग और दूसरा जो है डॉट फॉर्मेट मेथड, ठीक है। अब ये दोनों चीज़ जो है वो हम डॉक्यूमेंटेशन से पढ़ सकते हैं। अब डॉक्यूमेंटेशन कहाँ से ओपन करना है, यहाँ पे जाना है और सर्च करना है डॉट फॉर्मेट इन Python, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन देखिए Python डॉक्स, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप डॉट फॉर्मेट आसानी से देख सकते हो। ये देखो अभी पहले ये एफ स्ट्रिंग का दिखा रहा है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे डॉट फॉर्मेट भी आपको कहीं मिलेगा। इसमें कंट्रोल एफ मार के हम डॉट फॉर्मेट ही सर्च कर लें। ये देखिए डॉट फॉर्मेट के बारे में ये बता रहा है। तो इस तरीके से आपको डॉक्यूमेंटेशन भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ना चाहिए। ले अभी मैं बता देता हूँ, फिर जब इसको पढ़ोगे तो और ज़्यादा आपको क्लियरली समझ में आएगा, ठीक है। तो ये दो मेथड हम ज़्यादा जनरली जब प्रोडक्शन में कोड लिखते हैं तो वहाँ पे यूज करते हैं। तो हम कैसे लिखते हैं, सेम चीज़ें लिखा जाता है। print statement पहले एफ स्ट्रिंग देखते हैं। आपको जो भी लिखना है वो पूरा डबल कोट के अंदर लिख दो, ठीक है। जैसे सॉरी, सबसे पहले एफ लगा दो क्योंकि फिर वो रीड नहीं करेगा। सबसे पहले आप एफ लगा दो और उसके आगे डबल कोट लगा दो। इसके अंदर आप, आपको जो भी लिखना था, अब दूसरा लिखते हैं, दूसरा वेरिएबल लिखते हैं, आ, जैसे कॉस्ट ऑफ ब्रिक्स, ठीक है, cost of bricks per unit is, ठीक है। और यहाँ पे अब आपको जो, अ, कॉस्ट लाना है वेरिएबल से, इसीलिए मैं बोला था कि वेरिएबल पहले पढ़ा देता हूँ। तो ये क्या है, एक वेरिएबल है लाइन नंबर 5 पे, ब्रिक ऑफ कॉस्ट। तो इसको जो भी वेरिएबल आपको लाना है तो आप बस उसको open curly bracket and close curly bracket के बीच में डालोगे तो आपका वो वेरिएबल आप वहाँ से पुल कर लिया जाएगा, ठीक है। अगर मैं ये डबल कोट हट, सॉरी, ये अगर मैं हटा दूँ और इसके आगे लिखूँगा, ठीक है, ऐसे मैं लिखूँगा तो मुझे कुछ सजेशंस भी नहीं आएंगे।
प्लस ये एक एज अ स्ट्रिंग कंसिडर किया जाएगा। लेकिन जब जब भी आप डबल सॉरी जब भी भी आप करली ब्रैकेट यूज करना स्टार्ट करते हो तो फिर ये एक वेरिएबल समझा जाएगा, ना कि आपका एक स्ट्रिंग समझा जाएगा। तो मैं अगर इसको प्रिंट करवाता हूँ, ठीक है, ऊपर की सारी लाइन हम अब कमेंट कर देते हैं ताकि हमें एक ही print statement मिले। ये देखिए अभी इसको रन करते हैं वापस और हमारे पास ये आया cost of bricks per unit is 10.5 and bricks bricks cost per unit piece. तो ये देखिए ये एज अ स्ट्रिंग कंसिडर किया गया, लेकिन ये एज अ वेरिएबल, क्योंकि आपको कलर कोडिंग भी दिख रहा है, इसीलिए हम वी एस कोड का यूज़ करें कि कलर कोडिंग से भी आपको पता चलेगा। तो ये देखिए जैसे हमने ये डाला करली ब्रैकेट के अंदर, वहाँ पे ये वेरिएबल कंसिडर किया गया, लेकिन ये स्ट्रिंग कंसिडर किया गया। तो यही होता है एफ स्ट्रिंग। अगर आपको जहाँ पे वेरिएबल की यूज करनी है वहाँ पे कर सकते हैं। तो अब जो है print statement देखिए कितना क्लियर दिख रहा है। और print statement लिखने के दो मेथड हमने बताए, एक तो पहले ये वाला बताया था ऐसे करके और एक ये वाला बताया। बट जनरली जो है हम या तो एफ स्ट्रिंग यूज करते हैं या फिर हम यूज करते हैं डॉट फॉर्मेट मेथड। तो मैं जो जनरली यूज करता हूँ वो यूज करता हूँ एफ स्ट्रिंग मेथड। मेरा आदत हो गया है ज़्यादा यूज करने का, इसलिए ऐसे हम कर लेते हैं। पहले एफ लिख देते हैं, फिर डबल कोट डाल देते हैं, उसके अंदर जो लिखना होता है वो लिख देते हैं, और वेरिएबल जब भी यूज करना होता है उसको करली ब्रैकेट के अंदर वेरिएबल को पुल कर लेते हैं। अब यहाँ पे ये सेम चीज़ अगर आपको डॉट फॉर्मेट मेथड से करना है तो वो भी कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे ये सेम चीज़ मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे भी करली ब्रैकेट देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने करली ब्रैकेट डाला है। उसके बाद आपको जो डबल कोट आपका जहाँ पे क्लोज हुआ है उसके बाद बाहर जाके आपको लिखना है डॉट फॉर्मेट, ठीक है। और फॉर्मेट के अंदर आपको उस वेरिएबल का नाम देना है जो भी आप असाइन करने वाले हो। तो जैसे हम क्या असाइन करने वाले थे, ब्रिक्स का कॉस्ट, राइट। तो ब्रिक्स कॉस्ट पर पीस। अब हम इसको रन करेंगे तो ये भी देखिए सेम चीज़ देगा, राइट। ये तो लास्ट का ये वाला एक्स्ट्रा पोर्शन था इसलिए, वरना इसको मैं हटा दूँ तो ये दोनों सेम रिजल्ट दे रहे हैं हमें, राइट। तो ये दोनों सेम तरीके से काम करता है, ये बस लिखने का अलग-अलग तरीका है। आप एफ स्ट्रिंग यूज कर सकते हो या डॉट फॉर्मेट। मैं एफ स्ट्रिंग ज़्यादा प्रेफर करता हूँ लिखना कि एफ के आगे लिख दो और जहाँ जहाँ वेरिएबल आपको असाइन करना वहाँ लिख दो। यहाँ पे क्या है कि ऐसा मान लो आपको तीन वेरिएबल यूज करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक और आपको ओपन ब्रैकेट करली ब्रैकेट देना है, तीन वेरिएबल हमने यूज किया है, राइट। तो यहाँ पे तीन वेरिएबल हो गए। अब ये लाइन बाय लाइन आसान होगा, ये जीरोथ लोकेशन, ये वन लोकेशन, ये टू लोकेशन। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ना स्टार्ट जीरो से होता है, ना कि वन से होता है। ये भी आगे पढ़ेंगे जब हम लिस्ट पढ़ेंगे। तो अभी के लिए बस जान लीजिए कि ये जीरोथ लोकेशन पे है, ये फर्स्ट लोकेशन पे और ये सेकेंड लोकेशन पे। तो हम पहला वैल्यू पास करेंगे तो जीरो में आएगा, दूसरा हम पास करेंगे तो वो वन लोकेशन पे आएगा, ये वाले लोकेशन पे आएगा। और तीसरा एक और वेरिएबल का कोई नाम दे देते हैं लेबर मिस्त्री टू, ठीक है, यहाँ पे कॉमा लेबर मिस्त्री टू। इस तरीके से हमने तीन वेरिएबल और तीन हमने प्लेस होल्डर, इसको प्लेस होल्डर बोलते हैं, ये हमारा प्लेस होल्डर हो गया जो वेरिएबल को स्टोर करेगा। तो ये देखिए ये तीनों वैल्यू हमें प्रिंट करके दे दिया। इसी तरीके से अगर यहाँ पे आपको करना है तो यहाँ पे भी आप सेम चीज़ें कर सकते हो, सेम तरीके से काम करता है, बस आपको खुद ही यहाँ पे वेरिएबल को असाइन कर देना है। और यहाँ पे वेरिएबल एक अलग जगह पे होगा और प्लेस होल्डर एक अलग जगह पे होगा, तो वो हम नहीं करते हैं जनरली। ये देखिए दोनों सेम रिजल्ट देगा, एग्जैक्ट सेम चीज़ें कर रहे हैं तो सेम रिजल्ट देगा। मैं प्रेफर करता हूँ एफ स्ट्रिंग लिखना। लेकिन अभी तक आपको एक चीज़ नहीं पता चला है कि ये जो print statement आ तो रहा है लेकिन ये इतना अच्छा नहीं दिख रहा, मतलब इसमें हमें पता ही नहीं चल रहा है कि ये किस लाइन नंबर से आ रहा है। जैसे ये 35 लाइन से आया, ये 37 से आया। मान लो कल को हमारे पास 10,000 लाइन का कोड रहेगा तो हमें तो पता ही नहीं चलेगा कि हमारा किस लोकेशन से आ रहा है, राइट। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं logging, ठीक है। तो हम यूज करते हैं logging. अब logging का एक जो है वो खुद ये हमें देता है, Python खुद ही देता है। जैसे अगर आप करोगे इंपोर्ट logging तो ये आपको logging इंपोर्ट हो जाएगा। और उसके बाद logging में बेसिक कॉन्फ़िग लेवल सेट करना होता है, ठीक है। मेरे को याद नहीं है कि सिंटेक्स क्या होता है तो गूगल कर लेते हैं क्योंकि सारा सिंटेक्स याद नहीं रहता है। Logging dot basic config in Python, ठीक है। उसमें लेवल वगैरह सेट करना होता है। तो ये सारी चीज़ें हमें ना इंटरनेट पे एज इट इज़ पड़ी मिल जाती है, तो उसके लिए हमें उतना लोड नहीं लेना होता। बस आपको एक बार पता चल जाना चाहिए, फिर आप कर लोगे। logging लेवल कहाँ है इसमें, यहाँ पे लेवल कहीं सेट किए हुए नहीं दिख रहा, फॉर्मेट तो दिख रहा है। एक मिनट कुछ और देखते हैं। आ, आना चाहिए वो, ऐसे मैं कहीं से कॉपी कर लेता हूँ, एक मिनट रुको, कहीं तो होगा। लेवल फॉर्मेट, ये दोनों चीज़ चाहिए हमें। आ, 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 इसको कॉपी कर लेते हैं और इसमें ही मॉडिफाई कर देते हैं। वैसे मिल नहीं रहा मेरे को, मेरे कोड में हमेशा पड़ा रहता है। जनरली इसका भी यूज़ हम नहीं करते हैं तो ये हटा देते हैं, ठीक है। ये नहीं चाहिए, फॉर्मेट हमें सिर्फ चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद हम लिखेंगे logging, ठीक है। ये बाद में हम पढ़ने वाले हैं, बस यहाँ देख लेते हैं कि इन्फो जो है वो हमारा print statement की तरह काम करता है। तो इन्फो के अंदर अब आप जो भी एफ स्ट्रिंग वाला मेथड पास करना चाहते हो तो वो पास कर सकते हो। मैं यहाँ पे पास करता हूँ। ये पूरा सेलेक्ट करने के लिए मैंने शिफ्ट एंड प्रेस किया, एंड और होम आपको बताया था, और शिफ्ट से लेफ्ट कर्सर दबाने से एक एक करके पीछे आ पाओगे। तो ये जो चीज़ें हैं ना वो आपको सीखनी चाहिए, शॉर्टकट्स, तो आपका काम आसान कर देगा। जैसे यहाँ पे मैं एंड में हूँ, होम प्रेस करूँगा तो स्टार्टिंग में आ जाऊँगा, एंड प्रेस करूँगा तो लास्ट में आ जाऊँगा। बाकी सारे वेरिएबल मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ एक वेरिएबल चाहिए। अब हम इसको रन करते हैं तो रन हो गया। ये दोनों को अभी हम कमेंट कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। और ये देखिए, ये हमें प्रिंट किया कि ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 2024 को हमने ये वाली चीज़ प्रिंट करवाई है। लेकिन यहाँ पे अभी कहीं पे भी लाइन नंबर नहीं है, तो लाइन नंबर को भी आप इंट्रोड्यूस करवा सकते हो। आ, एक मिनट, उसको भी चेक करते हैं कि how to print line number, क्योंकि ये सारी चीज़ें याद नहीं रहती है। How to print line number in logging, logging in Python, in Python using basic config, right. ऐसे ही हम पास करते हैं। तो इस टाइप की चीज़ें जो हम पास करेंगे गूगल करके ही सारी चीज़ें को निकालेंगे, वैल्यू को कहीं ना कहीं हमें मिल जाएगा। लाइन नंबर भी होता है, ये देखिए यहाँ पे इसने परसेंटेज लाइन नंबर डी ये डाला हुआ है। इसको एरर आ रहा था क्या, किसी ने नीचे सॉल्यूशन दिया होगा, फिर सॉल्यूशन में देख लेते हैं। इसको पूरा उठा के डाल देते हैं, ठीक है। ये नीचे किसी ने डाल रखा है सॉल्यूशन। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं ना, आपको स्टैक ओवरफ्लो और गूगल से उठानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम ये यूज कर लेंगे तो कुछ गलत हो जाएगा। प्रोग्रामिंग ऐसे ही चलती है, कॉपी पेस्ट में ही चलती है। तो ये देखिए बहुत सारी चीज़ें इसमें उठा के लाया है, इसने टाइम उठा के लाया है, मिली सेकेंड उठा के लाया है, लेवल नेम, लेवल नेम हमने तो सेट ही नहीं किया। एक minute, level name by default set होता है क्या? आ, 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 लॉगर ट्राई करते हैं, देखते हैं रन करके होता है कि नहीं होता है। ठीक है, ये हो रहा है। अब देखिए ये बता रहा है कि हमें किस मेथड से आ रहा है, प्रिंट डॉट पी वाई से आ रहा है, लाइन 46 से आ रहा है। अब देखिए हमें ये पता चल जाएगा हमारे प्रोग्राम में कि ये किस लाइन नंबर से आ रहा है। इस टाइप की चीज़ है। इसी तरीके से आ, ये जो print statement है ये हमें ये चीज़ नहीं निकाल के देगा। print statement पे अगर हम चलाते हैं तो print statement तो आएगा, लेकिन कहीं पे भी ये लाइन नंबर नहीं बताएगा कि किस लाइन से आ रहा है। तो कल को हमें दिक्कत हो जाएगा।
कि हम डिबग कैसे करें। अगर मान लो बहुत सारे ऐसे लाइन प्रिंट करवा दिए हर एक कुछ इंटरवल के बाद, तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि किस जगह पे कौन सी प्रिंट हो रही है। ये हो सकता है लाइन 45 से आ रहा हो, लाइन 47 से आ रहा हो, तो ऐसे आप मैनुअली तो लिखोगे नहीं कि लाइन 45 47, क्योंकि हो सकता है कि आपने एक और नई लाइन इंट्रोड्यूस करा दी तो लाइन 47 की जगह 48 चला गया, राइट। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो हमें logging आसानी से करके देता है। अब इसमें भी एक लाइब्रेरी है जो मैं ज़्यादा यूज करता हूँ, I think हमने बताया हुआ है आप लोगों को किसी और चीज़ किसी और वीडियो में। तो यहाँ पे हम बताते हैं कि आपको अगर कोई और लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है तो आप कैसे कर सकते हो। बस यहाँ पे आपको करना है पिप इंस्टॉल, और हम जो यूज करते हैं वो करते हैं लॉग यू आर यू, ठीक है। तो ये देखिए, ये जो हमारा log U R U library है पिप की, वो इंस्टॉल हो गई है। अब जो है ये इतनी सारी जो चीज़ें हम लिख रहे थे, अब हमें ये सब कुछ नहीं लिखना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ हम यहाँ पे लिखेंगे लॉगर डॉट इन्फो और इसके अंदर हम ये पास कर देंगे। लेकिन ये लॉगर डॉट इन्फो का हमें सजेशन क्यों नहीं आया, क्योंकि हमने इसकी लाइब्रेरी को इंपोर्ट नहीं की हुई है। तो हम यहाँ पे कर लेंगे इंपोर्ट लॉग यू आर यू, ठीक है। अब जैसे हमने इंपोर्ट कर लिया इसको, अब ये लॉगर चलना चाहिए। लॉगर इज़ नॉट डिफाइंड, एक मिनट, आ, क्यों नहीं आ रहा है, from log U R U import logger, I think अब चलेगा ये। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमें आउटपुट दे रहा है। तो ये थोड़ा ज़्यादा क्लीन दिखता है, इसलिए हम जो है direct log U R U library का यूज कर लेते हैं। ये है हमारा लॉग यू आर यू, आपको पिप इंस्टॉल करना सिखा दिया और इसको हमने यहाँ पे यूज करना भी सिखा दिया। तो इस तरीके से जब आप रियल वर्ल्ड में ये सारी चीज़ें देख रहे होगे तो पहले आपको बताता हूँ कि ये सेम जो फंक्शन सॉरी सेम जो हमने स्क्रिप्ट लिखा ना, वो ये स्क्रिप्ट इतना गंदा नहीं लिखाता है। स्क्रिप्ट जो है सबसे पहले इंपोर्ट स्टेटमेंट लिखाता है। तो अभी क्या है कि हम इंपोर्ट स्टेटमेंट जितने भी है, ये दोनों हैं, ये तीन लाइन जो है काम की है, तो इसको हम ऊपर ले लेंगे। और सबसे पहले जो है किसी भी आप ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे तो सबसे पहले आपको जितने भी इंपोर्ट स्टेटमेंट है वो दिखेंगे। उसके बाद फिर आपको अगर कोई फंक्शन क्लास जो भी है, वेरिएबल यहाँ पे जैसे हमने यूज किया हुआ तो वेरिएबल दिखेगा। और उसके बाद ये print statement कोई नहीं यूज करेगा। print statement बहुत रेयर आपको कहीं देखने को मिलेगा। ये या तो logging डॉट इन्फो दिखेगा या लॉगर हम यूज कर रहे हैं तो लॉगर डॉट इन्फो दिखेगा। और इसको जब हम रन करेंगे तो अब देखिए आउटपुट, आउटपुट में आप डिफरेंस देखिए कि जो हमने logging से ही प्रिंट करवाया था वो कुछ इस तरीके का दिख रहा है और जो हमने लॉगर से प्रिंट करवाया था वो कुछ इस तरीके का दिख रहा है। तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारी चीज़ें इंप्लीमेंट की गई है, जैसे यहाँ पे कलरफुल आपको दिख रहा है, आपको यहाँ देखिए अंडरस्कोर अंडरस्कोर मेन मेथड से दिख, मतलब मेन स्क्रिप्ट से दिख रहा है, मॉड्यूल लाइन नंबर 52 और ये थोड़ा बोल्ड में दिख रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें एडवांटेज हो जाती है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो इसलिए हम आपको आज सिखा दिए हैं कि आप logging कैसे कर सकते हो और आपको print statement अब ज़्यादा यूज नहीं करना आगे। आगे जब भी हम यूज करेंगे तो यही लॉग you are you function को यूज करेंगे ताकि हमें पता चले कि वो किस लाइन से print statement आ रहा है। और हम जो है अपने प्रोग्राम में पूरे हर जगह एफ स्ट्रिंग यूज करने वाले हैं, तो आप एफ स्ट्रिंग भी, एफ स्ट्रिंग भी सीख गए और डॉट फॉर्मेट वाली मेथड जो थी वो भी सीख गए। तो इस तरीके से I think आज हमने सारा चीज़ कवर कर लिया है। escape sequence, escape sequence में हमने आपको तीन बताया, एक बैक स्लैश, बैक स्लैश के आगे जो भी चीज़ होगा एस्केप हो जाएगा, बैक स्लैश एन से न्यू लाइन और बैक स्लैश टैब से एक, अ, फोर स्पेस आगे वो चला जाएगा। print statement में हमने आपको क्या क्या सिखा दिया, प्रिंट print statement में हमने आपको सिखा दिया कि आप, अ, पहले प्रिंट कैसे कर सकते हो, प्रिंट में वेरिएबल कैसे असाइन कर सकते हो, फिर string formatting में हमने आपको एफ स्ट्रिंग और डॉट फॉर्मेट दोनों मेथड सिखा दिया। तो इस तरीके से print statement हम यूज करते हैं और ये बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। इसके लिए हमने why we use print statement भी हमने बता दिया। तो अब हम print statement के जगह लॉगर डॉट इन्फो का यूज करेंगे। जब हम logging अच्छे से समझेंगे कि logging क्या होता है, कैसे होता है, तो उस समय हम बाकी इसके लेवल को बताएंगे। इसमें बहुत सारे लेवल होते हैं, लेकिन अभी आपको print statement का मतलब लॉग, logging डॉट इन्फो या लॉगर डॉट इन्फो ही समझना है। तो चलिए आज का वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, अब मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।